नश्कार दोस्तो माईनेम इस राज और यूर वाचिंग टेक हेल्पिन हिंदी यूट्यूब चैनल आज की मेरी इस वीडियो अगंदर दोस्तों जासे कि आप थम्नेल पर आपको दिखाई दे रहोगा इंडियन एक्चेंजेस के साथ क्या हो रहा है और इसका वोल्म इतना ज होता होगा इंडिया के अंदर क्रिप्टो टेक्स इंप्लिमेंट हो चुका है अब आपको इसके लिए टेक्स देना पड़ेगा पर जो इसका जो फ्लैट टेक्स जो रखा गया 30 परसेंट का उसकी वजह से जो परिशानिया निकल कर आई है गोर्मेंट ने इनको फ्रेश फ टारेक्स जो इसको लगाया है ereid लगाने के बाद भी यह कहा जा रहा है कि हम इसको भ़ई आभी हम सोच रहें करें पर जब तक्टेक्स लेंगे क्या पताम आगे चल्बर कर सकते हैं चाय जो भी हो इस चीज का इंपेक्ट लोलोगों पर इतना परदा जा निकल पर चोटे तारी को सब अपना मामना निप्ट आ चुके हैं या फिर विड्रोव कर चुके हैं आज इंडियन एक्चेंज की हालत इतनी खराब है अभी में आपको एक्जामपल में दिखाने वाला हूं चैनल को सब्क्राइब कर लिजेगा और वीडियो को लाइक कर दीजिगा चलता हूं इसका नेटी टोकन था बीएनेस ठीक है बिटकोईन को तो नहीं डम कर सकते ही बिएनेस तो अपनी खुद की दुकान है यहाँ पर आप देखोगे 91 करीकुर 92 पर सेंट तक का डंप विदिन 24 आउर्स आप देखोगे हाई 5 करीकुर 6 सेंट से अब ये 5 सेंट तक आ चुका है 5 सेंट बोल गया मैं गलती दे यह 0.005 के आसपास या 49 के आसपास चल रहा है इतना यूज डंप देखने को मिला है चलते है थोड़ा सो और आगे बिट्रेक्स एक्चेंज का मैं नहीं देखिए बिएनेस टोकन को उस्टेटी पेरिक अंदर ओपन किया हुआ जो इसके all time high स इसके बात करते हैं तो देखेंगे हम एप्रोक्स 99.50% तक डंप है और यह जो इसका पीक आया था 22 नॉंबर को यानि कि आज से करीब करीब चार महिने यह करीब को 6 महिने पहले की बात होगे 35 महिने पहले अगर आपने बिएस टोकन को पीक पर बाई क्या होगा आज उसकी वैल्यू क्या रहेगी है 0.005 के आज पात खीक है यानि कि 99.50 अगर आपने लाग रुपे लगाए है तो 500 पर पढ़े हैं आपके पास अभी आपके जीव में तो यह हैं इंडियन एक्चेंजेस के बेने स्टोकन की हलत आज ही चलते हैं इस पर पोईन मार्केट के पर ओवर करके लगा दिया अपने कस्टमरों का लग गया उनको तो अच्छा अच्छा जूता लगाया है ठीक है जबरता चोट लगाई है पर इंडारेट वे से गोर्मेंट की तरफ से ही करा गया है ओवरॉल एक्चेंजेस अपना पैसा निकाल लेंगे अब बात यह रही इंडिया के अंदर आप जुलाई तक बंद होते वे देखो गें काफी सारी अक्चेंजेस है बड़े बड़े जैसे वजीरेक्स की बात कर लेजिए कोई डिसकी बात कर लेजिए बी एनस की बात कर लीजिए बीट-बीए नस काफी नोंने सारा टाइम देखा है ठीक है ये पूरी कोजित करेंगे नहीं तो लाश्ट में पैकप करके अपने कई बहार इंटरनेशनल कहीं पर सिफ्ट हो जाएंगे फॉरन में जाकर सिफ्ट हो जाएंगे और महां पर से अपना ओपरेट करेंगे यही एक रास्ट चारा रहेगा इंडिया एक गौर्मेंट ने जो ऐसा लगाया है ना आपको इंडिरेक्ट वे से दुकानी बंद करनी पड़ेगी मैं चलिए आपको काफी चीज़ बता देता हूं अब इसके अलावा जो मार पार दूसरा टोकन है वह है वजी रेक्स ठीक बजी रेक्स कहां गया बही चलिए एक बड़ वजी रेक्स तो देख ल चार से चार डॉललर के आश-पास तक गया थे उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हों कि सार्फी को भम की देखने पार वह है इसको के अदर करते हैं एक जुलाई से पहले तो आप यहाँ पर इसको 20-30-40 अतं तक भी जाता वद देख सकते हैं बड़ी बात निए क्योंकि सारे यूजर सब कुछ को शेल आउट कर देगे अब चलते हैं कोईटी इसे चेंग के अंदर ठीक है अब कोईटी से चेंग आप ओपन किया है यहापर आप देखोगे कोईटी से चेंग के अंदर ट्रेडिंग वोल्यूम आप ओपन करता हूं तो कि चार गुना ट्रेडिंग वोल्यूम खतम हो चुका है यानि कि 70-80% वोल्यूम खतम हो चुका विट्बिय ने से चेंज की बात करते हैं हम यहाँ पर भी चेक कर लेते एक बार 30 दिन के अंदर आप यहाँ पर भी देखोगे यह देखिए करीब करीब 5-6 पराइल को भी 33 मिलि अब यहाँ पर आप देखोगे जो इसके अंदर 2,000,000 टेडिंग वोल्यूम था ठीक यह 17 अप्राइल का है सुरी मैं इसे 30 दिन का खोलता हूं अब आपको यहाँ पर थोड़ा था और आइडिया लगेगा यहाँ पर आप देखोगे 29 मार्च को 3.7 मिलियूम था और आज की अब यहाँ पर आप देखोगे यह करीबर एक अपराइल को 174 मिलियूम था और आज की डेट में आप यहाँ पर देखोगे सिर्फ 30 मिलियूम रहे गया है ठीक है कम से 4 से 4 गुना ट्रेडिंग वोल्यूम इसका गिर चुका है ठीक है 80 से 90 परफंट तक इसका भी ट्रेडिं इसी एक्चेंज गे अंदर आपने देखा होगा ठीक दौस्तों यह है तो लोग अब यहां से इंडियन एक्चेंजे से मूव करके इंटरनेशनल एक्चेंज की तरफ मूव करते जा रहे हैं बागे कोई स्विच कुबेर माप से कहना चाहूँगा कोई स्विच कुबेर है जाए विट बियरेस काफी जो उस एक्चेंज पर कर रहे होंगे या उस एक्चेंज को क्या ताई बुझे बुरी लग जकती है मेरा आप सभी को यही सज़ेसन है इंडियन एक्चेंजे से अपने फंड को विड्रो कर लीजी चाहिए कोई भी एक्चेंज हो एक्सवाई-ज ठीक है इन तरह के उन-वालेट्स का यूज करिए आप इसी बिजरेंटरलाईज एक्चेंज चाहिए आप सीरमन हो चाहिए बाइनette का डेक्स हो चाहाि रेडियम हो पैंकेक शुएप हो यूटिंएपर बेकरिषर अब कितने स्वैप है ठीक है उनको आप यूज कर सकते हैं और वहां पर आप ट्रेड कर सकते हैं, आज कल अभी जैसे रिसंट ये बाइबिट पर आज एक एक चेंज लिस्ट हुआ है, और लॉंच पैड पर आज उनका खुद का टोकन आया है, एपेक्स का वो डेरिवेटिव प्लेटफोर्म है, और डिसंटरलाइज एक चेंज के और क्या आपको कोई KYC की जूरूत नहीं, फोल अपना मजे ली दिये, वहाँ पर ठीक है, ट्रेड करिए, या अगर आप बिल्कुल ही ज्यादा सेफर साइट चलना चाहते हैं, तो सेफ़ पाल वालेट का हाडवेर वालेट रखिए, उसके अंदर अपने टोकन को बाय करके छोड़ दीजिये और उसके बाद देखिये ही मत उसको, ठीक है, तीन-चार साल जब तक आप खोल्ड करना चाहते हैं, जब आपको लगए कहाँ मेरा प्रोफिट हुआ है, तो टैस्ट दे सकते हैं, कोई शू नहीं है, तो यह है, इंडियन एक्चेंजेस पर रही है, अधर पर दो हजार रुपे, तीन हजार रुपे की विट्रोल फीस लगाई थी, जब आप विड्रोई नहीं कर सकते हैं, तो इंडियन एक्चेंजेस के दर सकना फंड विड्रो करने चीजिए, ठीक है, सेफर साइट जलना चाहते हैं, अधर्वाइब उसको यूज करिए, रिजन विडियो नज़र नहीं आ रहा है, तो यह थी विडियो दोस्तों आपको सचेत करने के लिए, इस विडिये में इतना ही विडियो पसंद आई वीडियो को लाइक कर देजिए, चले पर नया है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नमस्कार्